नमस्कार, मैं हूं Sunil Bobby, आप देख रहे हैं Magadh Samvaad. आज की ताजा व बड़ी खबर बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए। बिहार के जहां प्रारंभिक नियोजित शिक्षकों ने 17 फरवरी 2020 से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का किया ऐलान, वहीं 25 फरवरी से माध्यमिक शिक्षक संघ भी हड़ताल पर जाने का किया ऐलान। अब माध्यमिक शिक्षक संघ भी 25 फरवरी से जाएंगे हड़ताल पर। नियोजित शिक्षकों ने शिक्षक संघों को आंदोलन के लिए किया मजबूर। माध्यमिक शिक्षक संघ के नेताओं की हो रही थी भारी फजीहत। अब पूरी खबर विस्तार से। एक तरफ जहां बिहार के प्रारंभिक नियोजित शिक्षकों ने 17 फरवरी से अपने मांगों को लेकर हड़ताल पर जाने का ऐलान किया है, वहीं दूसरी तरफ माध्यमिक शिक्षक संघ ने भी 25 फरवरी से हड़ताल पर जाने का आज ऐलान किया। बिहार के नियोजित शिक्षकों ने शिक्षक संघ को आंदोलन करने पर मजबूर कर दिया है। माध्यमिक शिक्षक संघ को न चाहते हुए भी हड़ताल पर जाने को मजबूर होना पड़ा है। दरअसल माध्यमिक शिक्षक संघ हर प्रमंडल में कन्वेंशन आयोजित कर रही है। उस कार्यक्रम में संघ के नेताओं को भारी फजीहत झेलनी पड़ रही है। संघ के नेता पटना से लेकर जहां भी कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं, वहां भारी फजीहत उठानी पड़ रही है। नियोजित शिक्षक माध्यमिक शिक्षक संघ के नेताओं के क्रियाकलाप पर गंभीर सवाल उठाते हुए घेराव भी कर रहे हैं। भागलपुर में तो नियोजित शिक्षकों ने माध्यमिक शिक्षक संघ के नेताओं को बंधक भी बना लिया था। शिक्षकों का कहना था कि संघ सिर्फ राजनीति करती है, शिक्षकों के हितों से संघ को कोई मतलब नहीं है। संघ के नेता अपनी राजनीतिक दुकान चलाते हैं, ऐसे में नियोजित शिक्षकों का भला नहीं होने वाला है। मजबूर होकर संघ के नेता ने आंदोलनरत शिक्षकों को आश्वासन दिया है कि आपकी बात को संघ के अध्यक्ष तक पहुंचाया जाएगा और समान काम समान वेतन की मांग को लेकर आंदोलन करेंगे। कई जगहों से शिक्षकों के रुख को देखते हुए अब जाकर माध्यमिक शिक्षक संघ ने हड़ताल पर जाने का ऐलान किया है। संघ ने 25 फरवरी से हड़ताल पर जाने का ऐलान कर दिया है। वहीं बताते चलें कि बिहार राज्य शिक्षक संघर्ष समन्वय समिति ने 27 जनवरी को पटना में बैठक कर सर्वसम्मति से यह निर्णय लिया है कि 17 फरवरी 2020 से अनिश्चितकालीन हड़ताल करेंगे। हड़ताल अवधि में शिक्षक परीक्षा मूल्यांकन, बीएलओ, जनगणना आदि कोई भी काम नहीं करेंगे। राज्य कर्मी के दर्जा के साथ वेतनमान के मुद्दे पर बिहार के नियोजित शिक्षकों ने एक बार फिर से हड़ताल पर जाने का ऐलान 27 जनवरी को कर दिया है। इससे नीतीश सरकार की मुसीबतें बढ़ना तय है। इस हड़ताल को शिक्षकों के सभी 28 संघों की सहमति मिली है। इधर यह भी बताते चले कि बिहार राज्य शिक्षक संघर्ष समन्वय समिति के बैनर तले नियोजित शिक्षकों ने साफ कहा है कि आगामी 17 फरवरी से राज्य में मैट्रिक की परीक्षा आयोजित होने वाली है।
इसके बाद जनगणना का भी काम शुरू होगा, जिसका नियोजित शिक्षक बहिष्कार करेंगे। वह सरकार की किसी भी चेतावनी और धमकियों से नहीं डरेंगे। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट से मिली हार के बाद नियोजित शिक्षक किसी भी हालात में चुनावी साल को गंवाना नहीं चाहते हैं। यही वजह है कि परीक्षा की तिथि के दिन से ही अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का फैसला लिया है। इससे पहले बिहार राज्य शिक्षक संघर्ष समन्वय समिति ने उन्नीस जनवरी के मानव श्रृंखला का बहिष्कार भी किया था, जिसमें सभी चार लाख शिक्षक दूर रहे थे। शिक्षकों के इस फैसले के बाद अब राज्य सरकार के सामने बड़ी चुनौती होगी कि बिना नियोजित शिक्षकों के कैसे मैट्रिक जैसी परीक्षा का आयोजन कर पाएगी, क्योंकि परीक्षा ड्यूटी से लेकर मूल्यांकन तक के कार्य से नियोजित शिक्षक दूर रहेंगे। इधर नियोजित शिक्षकों की माने तो उनका कहना है कि 2015 से भी इस बार जबरदस्त आंदोलन होगी। सभी नियोजित शिक्षक पूर्णतः हड़ताल पर रहेंगे और विद्यालय में तालाबंदी होगी। खबरों में आज बस इतना ही। अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेंगे। अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं या अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ताकि शिक्षक और शिक्षा विभाग की खबरों से आप रहे अपडेट। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।